तो मा ने मुझे से कहा कि उन लोगों को अपना मसवारा दे दे कि सापों के जोड़े वाली मूर्ती को गंगा जी के पानी में बहा कर उससे छुटकारा पाएं नागेंज हाराय फ्रेलोच नाय भस्मांग राराय माहेश्वराय लिध्याय शुथाय ते गंब राय भस्में नकाराय नमाहां शिवाय रच्छा सूत्र चैनल पर सवी भक्तों का श्वागत है हम सवी भक्तों को माहरा जी की अद्भुत पावन कथाएं शुनाने जा रहे हैं कृप्या सवी भक्त ध्यान शे शुने मेरी पत्नी की तरफ से लोग मेरट सहर के जाने माने लोगों मैंसे हैं मेरे ससुर जी बैद थे और अपनी सादगी और इमानदारी की बज़े से मित्रों और मरीजों द्वारा बड़े आदर के साथ देखे जाते थे आसपास के लोग उनसे आध्यात्मिक मार्ग दर्शन के लिए भी आते थे क्योंकि बेहनुमान जी के परमभक्त थे मैं इस परिवार का दामाद हुआ तो इस कारण से उनके जानने वाले लोग मुझसे भी अच्छा बरताव करते थे उनमें से एक सुरेश रस्तोगी भी थे जिनका हैंड लूम करगे से बने वस्तरों का व्यापार था उनके और मेरे व्यक्तिगत सम्मंद हो गए उनके तीन वेटे थे और उनमें से एक की बहु ऐसे परिवार से आती थी जो बाबा जी के भक्त थे जब उन्हें ये पता चला कि मैं बाबा जी को नत्मस्तफ हूँ तो बे लोग भी मुझे ब्यक्तिगति रूप से जुड़ गए बे लोग सन 1975 में कैची गए तो मा के संपर्क में भी आए इसके साथ ही मा मैं उनकी भक्ती प्रति दिन बढ़ने लगी उनकी सुरेश जी की पतनी विशेश रूप से बाबा जी के अन्यमंदरों में जाने लगी शिरी सुरेश रस्तोगी जी ठेरे वे अपारी तो उनको धन से बहुत मोह था इसलिए वे अपने धन को दिनों दिन बढ़ते देखना चाहते थे और इसलिए वे संतों को प्रसंद करने में लगे रहते थे मा से मिलने से पूर वे किसी एक तांतरिक के माध्यम से तंत्र मंत्र में भी पढ़ चुके थे उस तांतरिक ने उन्हें सापों के जोड़े की एक चांदी की मूर्ती दी थी जिन में एक नर था और दूसरी थी मादा और कहा कि इसको घर में रखने से धन दिन दूना और रात चौगना बढ़ेगा जब मेरी मुलाकात रस्तोगी भाई से हुई उस वक्त भी ये चांदी की मूर्ती उनके घर में थी पर इस बात का उन्होंने मुझसे कतई जिक्र नहीं किया वे भगवान को मानने के एरादे से इसके साथ ही और बहुत से स्थलों पर भी जाते रहते सिरी रस्तोगी भाई की जिन्दगी में कहीं जाकर चीजें विगडने लगी तब एक दूपहर को जब मैं मा लोगों के साथ कार से रिशी केश से ब्रंदा बन जा रहा था मैंने मा से प्रातना की कि आप किरपा करके रस्तोगी भाई के घर पर रुप कर उन्हें आशीरवाद दे दे मा एक दम राजी हो गई और इस प्रकार एका एक मा के पधारने से शिरी मती रस्तोगी बहुत प्रसन हुई मा से मिलने के लिए शिरी रस्तोगी भाई भी अपने आफिस से आए मा के इस प्रकार घर आकर दर्सन देने से हम लोग एक दूसरे के और नजदी का गए जब भी मैं अपने सस्राल वालों से मिलने मेरट जाता तो मैं रस्तोगी भाई की ब्यापार की जगह पर पैदल ही चला जाता उसी एक मुलाकात के दौरान रस्तोगी भाई ने अपना दिल मेरे सामने खोला और बताया कि उनके इस काम धाम में काफी गड़वडी चल रही है और आर्थिक दरश्टी से वो डूपता चला जा रहा है मैंने उनको सुझाया कि मा की किरपा को याद करें और उहां जाकर उनका आशीरवाद ले आएं शिरी मती रस्तोगी ने एक अपसर पर मा से आशीरवाद की गुहार की तो मा ने कहा जब सब कुछ नश्ट हो गया है तब तु मेरे पास मदत मांगने आ रही है कुछ थोड़ी देर चुप रहने के बाद बे शिरी मती रस्तोगी शे बोली कि घर में रखी हुई उन सापों के जोड़े वाली मूर्थी को फेका शिरी मती रस्तोगी को इस बात पर बहुत आश्चर हुआ क्योंकि उनकी समझ में तो ये बात उनकी परिवार ने किशी को बताई ही नहीं थी जब अगली बार मैं मां से मिला तो मां ने मुझे से कहा कि उन लोगों को अपना मसवारा दे दे कि सापों के जोड़े वाली मूर्थी को गंगा जी के पानी में बहा कर उससे छुटकारा पाए मैंने ये बात जाकर शिरी रस्तोगी भाई को बताई पर जहां तक मुझे मालूम है उसके बाद भी वो उस मूर्थी को कुछ महिने और अपने पास रखे रहे कथा लंबी है आगे की कथा सभी भक्तों को अगले भाग में शुनाएंगे हर रोज महराज जी की कथाई शुनने के लिए रच्छा सूत्र चैनल को अवस्य सब्सक्राइब करें सेयर करें और लाइक करें घंटी बजाना ना भूलें कमेंट बॉक्स में लिख भेजें जै नीव करोरी बाबा जी महराज बोलो नीव करोरी बाबा जी महराज की जै बोलो